जीत और हार आपकी सोच पर ही निर्भर करते हैं। मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। तो हेलो, welcome to Edubin. आज हम कर रहे हैं Sainik School नवोदय, जिनकी एग्जाम जो है डेट नज़दीक आ गई है, तो उसके जो है कुछ इंपॉर्टेंट मैथ्स से क्वेश्चन कर रहे हैं। तो इससे पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने ट्रिक्स के थ्रू जो है मैथ का बताया था। तो इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कर रहे हैं, तो आपने हो सकता है किया हो तो उसकी प्रैक्टिस आपके लिए ज़रूरी है ताकि आपको रिमाइंड हो जाए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा टू की पावर ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो है, ठीक है, ध्यान देना। टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री और टू की पावर फोर, ये हमारा क्वेश्चन है। और इसके ऑप्शन दे रखे हैं thirty two, thirty two, thirty, thirty one, sixteen. तो ठीक है, हम सॉल्व करना है। तो पहले हमें पता होना चाहिए एक्सपोनेंट अगर आपने पढ़ा होगा, सिक्स क्वेश्चन सिक्स क्लास के लिए है ये क्वेश्चन, ये है जो क्वेश्चन सिक्स क्लास के लिए है, ठीक है। अगर आपने एक्सपोनेंट पढ़ा होगा तो एक्सपोनेंट में हमने क्या पढ़ा है कि कोई भी एक ही पावर अगर जीरो होती है तो उसकी वैल्यू वन होती है। एक ही पावर मीन्स कि कुछ भी हो सकता है, यानी हंड्रेड हो जाएगा, उसकी पावर अगर ज़ीरो है तो उसकी वैल्यू हम वन लेते हैं, ठीक है। जैसे ट्वेंटी वन ले लिया, कोई भी नंबर ले लिया, उसकी पावर ज़ीरो है तो भी उसकी वैल्यू वन होगी। यानी अगर किसी भी वैल्यू की पावर ज़ीरो होती है तो उसकी वैल्यू हम क्या लेते हैं, वन लेते हैं, ठीक है। और नीचे वाला जो होता है इसको, इसको बोलते हैं हम बेस, इसको बोलते हैं हम बेस। और जो ये पावर होती है इसको बोलते हैं पावर, ठीक है, पावर। और ये पूरा मिला के बन जाता है हमारा एक्सपोनेंट। तो क्वेश्चन जो है एक्सपोनेंट के हैं, तो इसके हिसाब से तो टू की पावर जीरो दे रखा है हमें। देखो टू की पावर ज़ीरो, it means की वैल्यू कितनी है, वन है। तो यहाँ हम लिख देंगे वन, वन प्लस, क्योंकि हमने किसकी वैल्यू लिखी है, ये टू की पावर जीरो की वैल्यू। अब टू की पावर वन मीन्स टू को वन बार मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो टू को वन से करेंगे मल्टीप्लाई तो क्या आएगा, टू ही आएगा, प्लस फिर टू की पावर टू है, it means कि टू को टू बार मल्टीप्लाई करना है तो कितना आएगा, फोर, प्लस फिर टू को थ्री बार यानी इंटू थ्री कर देंगे, और मतलब टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है तो टू टू जा फोर, फोर टू जा यहाँ पे आ जाएगा एट, फिर प्लस टू की बार फोर, it means to को कितनी बार मल्टीप्लाई करना है, फोर बार, तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, ठीक हो गया, ये हो जाएगा। अब इन सबको ऐड कर दो तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो सिक्सटीन प्लस फोर ट्वेंटी, ठीक है, हम्म, सिक्सटीन प्लस फोर, देखो sixteen plus four twenty, twenty plus eight twenty eight, twenty nine thirty और थर्टी वन, तो हमारा आंसर होगा थर्टी वन। तो ये हमारा ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी है। तो ऐसे हमें क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसलिए एक्सपोनेंट से भी क्वेश्चन बहुत आते हैं। ठीक हो गया। अब आगे नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। हम्म क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, क्वेश्चन टू है, क्या हो रहा है, क्वेश्चन नंबर टू है, in March 1994 the price of a car was six seven triple zero यानी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़, यानी 1994 में एक कार की जो है प्राइस थी sixty thousand rupees. In April 1994 यानी जस्ट एक मंथ बाद its price was raised by ten percent, तो उसका प्राइस कितना बढ़ा, टेन परसेंट जो है इंक्रीज हो गया। What was its cost, तो उसकी अब जो है कॉस्ट कितनी होगी उस कार की। ठीक है, सिंपल है, कुछ नहीं करना आपको। देखो पहले तो हमें प्राइस दिखना है, हमारा प्राइस कितना है, हमारा जो प्राइस था कार का वो है rupees six seven one two three यानी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। ठीक हो गया। उसके बाद जो इंक्रीज प्राइस हो रहा है हमारा, इंक्रीज, इंक्रीज कितना हो रहा है, टेन परसेंट। तो टेन परसेंट किसका इंक्रीज होगा, जो उसकी प्राइस है उसका, तो उसका निकालते हैं टेन परसेंट। कैसे निकालेंगे, six seven triple zero into ten percent निकाल देंगे हम। ठीक है, टेन परसेंट मतलब टेन अपॉन हंड्रेड, तो इससे क्या होगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, तो ये आ जाएगा हमारा सिक्स सेवन जीरो जीरो। तो हमने जो टेन परसेंट निकाला इसका टेन परसेंट आ गया हमारा सिक्स सेवन डबल जीरो। ठीक है, इतना आ गया। तो हमें बोला है कॉस्ट कितनी है इसकी, तो कॉस्ट कितनी होगी, इसकी कॉस्ट लिखते हैं हम, कॉस्ट होगी जितने में हमने लिया है, कितने में लिया है, rupees six seven triple zero यानी सिक्सटी थाउजेंड में लिया है। ठीक है, और प्लस जो होगा हमारा एक महीने में इंक्रीज हो गया, कितना इंक्रीज हुआ, six seven double zero, six seven double zero. तो इनको ऐड कर लो तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो सिक्स सेवन ट्रिपल ज़ीरो और यहाँ स्टार्ट करते हैं हम ज़ीरो ज़ीरो सेवन सिक्स, तो zero plus zero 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 zero, seven को जीरो सेट करेंगे सेवन आएगा, twelve thirteen three one seven, तो ये आएगा हमारा रुपीज़ प्लस ए, तो seven three seven double zero यानी seventy three thousand seven hundred, seventy three thousand seven hundred, ये हमारा डी पार्ट। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन हमें ऐसे करना है। तो अब आ गए क्वेश्चन नंबर थर्ड में। थर्ड है हमारा इफ एफ रेशियो ए फिर इधर का equal to twenty ratio twenty eight then A is equal to, तो ए की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसके लिए हमें जो है आपका रेशियो प्रोपोर्शन आपने चैप्टर किया होगा तो आप समझ पाओगे। यानी अगर A one upon A two equal to B one upon B two ऐसा आता है तो हम उन दोनों रेशियो को क्या बोलते हैं, क्या बन जाता है, प्रपोर्शन, इसे बोलते हैं प्रपोर्शन। तो it means कि ये रेशियो देखो, ये वाला रेशियो, ये रेशियो और ये रेशियो क्या है, इक्वल है, it means ये क्या है, प्रपोर्शन है। तो जो लिखा है वो लिख लेते हैं पहले। तो फाइव रेशियो ए यानी अपॉन ए लिख देते हैं, equal to twenty ratio twenty eight यानी ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी एट। ठीक है, इसको काट लेते हैं। तो ये टू से कटेगा टू वन जा टू जीरो, फिर टू वन जा टू, टू फोर जा एट, फिर टू से कटेगा टू फाइव जा टेन और टू सेवन जा फोर्टीन, कट गया। और यहाँ से भी हम काट सकते हैं इसको, फाइव वन जा फाइव और फाइव वन जा फाइव, ये भी कट गया। तो आया क्या हमारा पास, वन अपॉन ए, क्योंकि यहाँ वन बचा यहाँ ए बचा। ठीक है, ये नाइन नहीं है, ए है, ध्यान देना। इक्वल टू ऊपर ही वन बचा, नीचे सेवन बचा, और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी सेवन।
तो ए कितना आ गया सेवन, तो आंसर है हमारे पास सी पार्ट। अब आ गए क्वेश्चन नंबर फोर्थ में। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रखा है, बोल रहा है question number four, the sum of the, देखो the sum of the places value of fives in one twenty five point two five, यानी one twenty five point two five ये हमें दे रखा है, डिजिट दे रखा है। तो इसमें बोला है फाइव की जहाँ जहाँ पे जो भी वैल्यू है प्लेस वैल्यू, उसको क्या करना है, सम करना है उसका। तो पहला देखो, अगर हम इसको देखते हैं इस पोजीशन में, तो यहाँ से वंस होता है, यहाँ टेंस होता है, यहाँ हंड्रेड होता है। तो यानी वैल्यू कितनी आई इसकी, इसकी आई फाइव, ठीक है, इसकी वैल्यू आई फाइव आ गई, ठीक हो गया। उसके बाद ये होता है टेंथ, ये होता है हंड्रेड, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे, इसके हिसाब से यहाँ पे कर, करते हैं तो यहाँ का जीरो फाइव यानी पॉइंट जीरो फाइव, और यहाँ कितना आया फाइव, तो अगर दोनों को ऐड करते हैं तो कितना आएगा फाइव पॉइंट जीरो फाइव, ये होगा हमारा आंसर। अब कैसे होगा, मान लीजिए कोई भी नंबर है, ठीक है, फाइव, तो इसमें कोई पॉइंट नहीं दिया हुआ है। अगर पॉइंट नहीं दिया होता तो हम पॉइंट को यहाँ मानते हैं, तो अगर पॉइंट यहाँ मानता है उसके बाद आगे जीरो लगाते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता। और यहाँ पे पॉइंट जीरो फोर है तो पॉइंट के नीचे पॉइंट लगता है, फिर जीरो सॉरी जीरो फाइव है तो यहाँ जीरो फाइव आ जाएगा। अब ये ऊपर कुछ नहीं है तो ऊपर एक जीरो और मान लेते हैं, तो जीरो प्लस फाइव कितना होता है फाइव, और zero plus zero zero point आ जाएगा और यहाँ फाइव, तो आंसर आ गया फाइव पॉइंट जीरो फाइव। तो आंसर होगा हमारा ए पार्ट, ठीक है, तो हमारा आंसर होगा ए पार्ट। अब आ गए क्वेश्चन नंबर फाइव में। फाइव में जो है हमें डायग्राम दे रखा है, ठीक है, डायग्राम मैं यहाँ बना देता हूँ यहाँ पे, तो डायग्राम कुछ ऐसा दे रखा है, सॉरी सॉरी डायग्राम ये दे रखा है स्ट्रेट, ठीक है, यहाँ पे स्ट्रेट ये हो गया, और यहाँ से स्ट्रेट ये हो गया, और यहाँ इसको एरो, इसको ए मान लेते हैं, ये हो गया एरो बी, ये हो गया एरो, इसको सी ले लेते हैं, ठीक हो गया, और इसको ओ ले लेते हैं। तो ये वाला जो पोर्शन है ये हो जाएगा हमारा x माइनस टेन डिग्री, ठीक है, ये ज़ीरो है तो टेन डिग्री हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा two x plus twenty five degree, क्योंकि एंगल डिग्री में होते हैं। तो ये हमें दे रखा है, इसकी फिगर दे रखी है। तो बोला फाइंड द, क्या बोला है, find the value of x in the following picture, जो भी इसमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है हमें। तो हमें इतना पता है कि जब स्ट्रेट लाइन ऐसे होती है ना, तो इसका मतलब ये एंगल होता है हमारा 90 डिग्री का। कितने का होता है, 90 डिग्री का। तो बस हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। इट मीन्स कि ये पूरा एंगल यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना होगा, 90। इट मीन्स इतना एंगल और इतना एंगल, ठीक है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक एंगल और यहाँ से लेकर यहाँ तक एंगल, इनका सम कितना होगा 90। तो कुछ नहीं करना, तुमको ऐड कर लेते हैं। एक हो जाएगा एक्स माइनस टेन प्लस दूसरा है two x plus twenty five equal to कितना है 90 डिग्री, ठीक है। इतना तो हमें गिवन है, फिगर ने बता दिया हमें। अब फिगर के हिसाब से अब two x plus x like terms हैं, टू एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स, तो यहाँ आ जाएगा थ्री एक्स प्लस, प्लस क्यों, क्योंकि यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस है, इनको सॉल्व करेंगे ना, इनको सॉल्व करेंगे तो माइनस प्लस क्या होगा, माइनस, और साइन किसका लगता है, बड़े का, तो साइन तो प्लस का लगना है। ट्वेंटी फाइव में से टेन गए फिफ्टीन, और इक्वल टू कितना है, नाइन्टी डिग्री, ठीक है। अब थ्री एक्स ऐसी रहेगा, इक्वल टू वहाँ पे है नाइन्टी डिग्री, ये प्लस में है फिफ्टीन, अगर इक्वल टू के उधर जाएगा तो हो जाएगा माइनस में फिफ्टीन डिग्री। तो थ्री एक्स ऐसी रहेगा, नाइन्टी में से फिफ्टीन को माइनस कर देंगे, तो माइनस करना तो ईजी है, यहाँ जीरो है, यहाँ से कैरी लेंगे टेन, टेन अप में से फाइव गया फाइव, यहाँ एट बचा, एट में से वन गया सेवन, तो यहाँ आ जाएगा सेवेंटी फाइव डिग्री। अब अगर हम इसको नीचे लाते हैं, यानी अगर इसके बाद हम सॉल्व करते हैं इधर, तो x यहाँ रहेगा, सेवेंटी फाइव डिग्री उधर है, और ये थ्री मल्टीप्लाई में वहाँ जाके कहाँ जाएगा, अपॉन में, यानी डिवाइड में, ठीक है। अब काटते हैं इसको, थ्री टू जा सिक्स, वन बचा, वन और फाइव फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी फाइव। तो हमें फाइंड करना था एक्स, ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में है एक्स, तो एक्स निकल गया हमारा कितना, ट्वेंटी फाइव, तो इसका ऑप्शन है सी। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स में। देखो ये आपने स्टेट पढ़ा होगा, ठीक है, डाटा हैंडलिंग, बड़ी क्लास में जाओगे स्टेट स्टैटिस्टिक्स बोलेंगे। अभी फिलहाल आपकी बुक में जो है चैप्टर है डाटा हैंडलिंग, उसमें आपने मोड पढ़ा होगा, मोड, ठीक है, मोड ऑफ द डाटा. हमें डाटा दे रखा है पहले two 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 three three four five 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 six six eight is dash, option दे रखा है हमें कि इस जो पूरी सीरीज दे रखी है इसका जो है मोड क्या होगा। तो ये जानने से पहले ना, ये करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि मोड होता क्या है, ठीक है, ये पता होना चाहिए हमें कि मोड होता क्या है। देखो सिंपल लैंग्वेज में अगर बताएं कि मैक्सिमम टाइम्स अगर कोई भी चीज़ बार बहुत बार आती है या मैक्सिमम टाइम्स आती है उसे मोड कहते हैं। यानी मैक्सिमम, मैक्सिमम मतलब ज़्यादा बार, मैक्सिमम टाइम्स अकर, ठीक है, या रिपीटेड, ठीक हो गया, रिपीटेड मतलब या जो चीज़ बार बार ज़्यादा बार आ रही है, मैक्सिमम टाइम ज़्यादा बार आ रही है, उसको हम मोड कहते हैं सिंपल लैंग्वेज में। तो देखो ज़्यादा बार कौन आ रहा है, देखो एक टू आ रहा है, वन टू थ्री, तीन बार आया, टू कितनी बार आया हमारा, थ्री टाइम्स। उसके बाद थ्री कितना आ रहा है, दो टाइम्स, यानी कम है छोड़ो, यानी टू ज़्यादा है। फिर आगे four one times cancel, five one two three three times, यानी फाइव भी थ्री टाइम्स आया, और six two two times, eight eight times, यानी कम है। तो यानी टू और फाइव ऐसे नंबर हैं जो थ्री टाइम्स आ रहे हैं। It mean maximum number कौन से हैं, टू और फाइव। तो यहाँ बोला है क्या टू है आंसर, नहीं है, क्योंकि टू मैक्सिमम है लेकिन फाइव भी तो है, फाइव है नहीं, फाइव है लेकिन टू भी तो है, एट है ही नहीं, टू और फाइव, तो आंसर क्या होगा हमारा, टू एंड फाइव बोथ। तो यहाँ लिख देंगे टू एंड Two and five both. ठीक है, तो ऑप्शन होगा हमारा टी। ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब आ गए हम क्वेश्चन नंबर सेवन में। ठीक है, क्वेश्चन सेवन है हमारा कैलकुलेट, देखो calculate the simple interest on the amount of rupees five seven six zero यानी five thousand seven hundred sixty rupees at the rate of six percent per annum after three year. It mean जो जो हमें दिया है पहले वो लिख लेते हैं। हमें सिंपल इंटरेस्ट निकालना है तो सिंपल इंटरेस्ट को हम एस आई से भी डिनोट करते हैं। सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है principal into rate into time upon में हंड्रेड। तो ये हमारा फॉर्मूला है। अब जो गिवन क्या है हमें प्रिंसिपल, ठीक है, इसमें कहा अमाउंट ऑफ रुपीज डैश, यानी हमारा प्रिंसिपल दे रखा है हमें, ये प्रिंसिपल अमाउंट है हमारा रुपीज फाइव सेवन सिक्स जीरो। उसके बाद दे रखा रेट, यानी किस रेट में हमें मिल रहा है, ठीक है, यानी सिक्स परसेंट। उसके बाद दे रखा है टाइम, यानी ईयर, यानी इसको टाइम ले लेते हैं हम, टाइम दे रखा है थ्री ईयर। तो ये चीज़ हमें सब गिवन है। अब हमें क्या करना है, सिंपल इंटरेस्ट सिंपल से सॉल्व कर देना है। तो प्रिंसिपल की जगह प्रिंसिपल की वैल्यू यानी five seven six zero into rate की जगह रेट कितना सिक्स परसेंट इंटू टाइम की जगह थ्री अपॉन में हंड्रेड, ये लिखा हमने। कोई नहीं, कैंसिल करते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल, टू से करते हैं टू, थ्री से सिक्स, टू फाइव से टेन, ठीक है, या इसको नहीं भी करेंगे चलेगा। देखिए यहाँ कितना था, सिक्स था, यहाँ हंड्रेड था, एक जीरो कैंसिल हो गया। जब भी जीरो नीचे आया ना तो उसको मत काटो, वो आपके लिए ईजी रहेगा। हमें हमने क्या करना है अब, अब हमने फाइव सेवन सिक्स को हमें क्या करना है, फाइव सेवन सिक्स को मल्टीप्लाई करना है किससे, सिक्स से इंटू थ्री से, और अपॉन में है कितना टेन। तो हमें ये सॉल्व करना है तो कर लेते हैं। पहले फाइव सेवन सिक्स को सिक्स से करते हैं, या सिक्स थ्री से एटीन कर लो, एटीन से कर लो, आपकी मर्जी। तो फाइव सेवन सिक्स को अगर मैं सिक्स से करूँ, six six thirty six, six three six one forty two, forty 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 five, five four, five six thirty, thirty four. इसको फिर करते हैं थ्री से, क्योंकि पहले सिक्स से किया फिर थ्री से। तो सिक्स थ्री ज़ा eighteen, eight one, five three fifteen, sixteen six one, four three twelve, thirteen three one, three zero nine ten. तो ये आ जाएगा हमारा वन जीरो थ्री सिक्स एट और अपॉन में कितना था टेन, ठीक है, ये आ गया हमारा, ठीक है। तो इसका क्या है, नीचे कितना है जीरो, तो ये आपको पता है डेसिमल हमने पढ़ा होगा कि जितने नीचे जीरो होते हैं उतने नंबर के बाद पॉइंट आता है हमारा। तो एक नंबर का पॉइंट आ जाएगा यहाँ पे, तो हमारा आंसर आ जाएगा one zero three six point eight rupees.
एक मिनट, ये रहा one zero three six point eight zero rupees, ये हमारा आंसर आ गया। और ये आंसर हमारा कौन सा है, ये आंसर हमारा सी, तो ये पार्ट हमारा सी हो गया, ठीक है ना। एक बार डेसिमल का आपको क्लियर कर दूंगा और कि अगर हमारे पास है ऐसा नंबर कि फाइव फोर थ्री टू और नीचे दे रखा है हमें हंड्रेड, तो it means नीचे जितने जीरोज़ हैं ना उतने डिजिट बाद पॉइंट लगेगा। It means ऊपर वाला पहले सेम लिखते हैं, कितने जीरोज़ हैं दो, यानी दो नंबर के बाद वन टू, इसके बाद यहाँ पॉइंट लगेगा, ऐसे डेसिमल लगाए जाते हैं, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर सेवन। अब आगे क्वेश्चन नंबर एट, सेम जैसा है, थोड़ा प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। फाइंड द सिंपल इंटरेस्ट, ठीक हो गया, सिंपल इंटरेस्ट निकालना है तो सिंपल इंटरेस्ट का पहले फॉर्मूला लिख दिया हमने, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है, principal into rate into time upon में हंड्रेड, ये हो गया। और यहाँ पे है प्रिंसिपल पहला हमें दे रखा है रुपीज़ फाइव टू डबल ज़ीरो और टू ईयर, तो टाइम दे रखा है हमें टू ईयर, यानी टाइम हमें दे रखा है, और रेट भी दे रखा है हमें, किस रेट में हमें मिल रहा है, that is six percent, ठीक हो गया, ये हो गया। कुछ नहीं करना, वैल्यू पुट कर देनी है, आंसर आ जाएगा। तो सिंपल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा हमारा, प्रिंसिपल कितना है हमारा five two double zero into rate, rate कितना है हमारा six percent into time, time कितना है हमारा टू ईयर, और अपॉन में है हमारा हंड्रेड। तो इसमें तो कुछ करना ही नहीं है आपको, दो जीरो दो जीरो उड़ा देनी है और मल्टीप्लाई कर देना है। तो फिफ्टी टू तो ईयर हो गया, फिफ्टी टू इंटू मल्टीप्लाई करना किससे, सिक्स टू जो ट्वेल्व, ट्वेल्व सिंपल, या आप पहले सिक्स से कर लो फिर ट्वेल्व से कर लो, मर्जी आपकी। टू टू जा फोर, फिर फाइव टू जा टेन, फिर वन से करेंगे टू वन जा टू, फाइव वन जा फाइव, मल्टीप्लाई करना आता होगा आपको, four two plus zero two, five plus one six, तो ये आ जाएगा रुपीज़ सिक्स ट्वेंटी फोर। उसका ऑप्शन होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अब आगे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, नाइन्थ क्या है, द हाइट, देखो the height of Ravi is 150 centimetre. तो वन रवि की हाइट, देखिए यहाँ लिखते हैं रवि, रवि की हाइट कितनी है 150 centimetre. The height of Arun, Arun की हाइट कितनी है, अरुण की है 120 सेंटीमीटर, ठीक है, अरुण कितनी है 120 सेंटीमीटर। द रेशियो, रेशियो मतलब आपको डिवाइड करना है, ratio of the height of Ravi to the, to the ध्यान देना, to the height of Arun, ठीक है, टू आ गया तो रवि ऊपर आएगा, टू के बाद जो आ रहा है वो नीचे आएगा। अगर यहाँ इज होता तो रवि नीचे आता और अरुण ऊपर होता, ठीक है, ये चीज़ें ध्यान देना आप। तो यहाँ लिखा है ratio of height of Ravi, तो यहाँ लिख देते हैं हाइट ऑफ रवि अपॉन में कोई टू बोला है तो क्या आएगा, हाइट ऑफ अरुण, ठीक हो गया। और रवि कितना है 150 सेंटीमीटर और अरुण कितना है 120 सेंटीमीटर। इसमें एक चीज़ ध्यान देनी है आपको कि ये जो यूनिट है, है ना, ये यूनिट आपकी सेम होनी चाहिए।
ठीक है, ये यूनिट यहाँ सेंटीमीटर है या सेंटीमीटर है, ठीक है। अगर यहाँ सेंटीमीटर मीटर है तो हमें कन्वर्ट करना है, दोनों यूनिट को सेम रखना है। तो ये सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, थ्री से कट जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व और थ्री फाइव जा, तो कितना आ गया हमारा फाइव रेशियो फोर। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन हमारा B part. Number ten, ten question number ten क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन है रेशियो ऑफ फोर्टी सेंटीमीटर, यानी फोर्टी सेंटीमीटर अपॉन में वन मीटर। देखो रेशियो करना है यानी डिवाइड करना है, लेकिन मैंने कहा था आपको इससे पहले वाले क्वेश्चन में कि यूनिट हमारी सेम होनी चाहिए, यहाँ सेंटीमीटर है और यहाँ मीटर है, तो हमें इतना पता है कि वन मीटर में होते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर। तो कुछ नहीं करना, हमें फोर्टी सेंटीमीटर को एज इट इज़ लिखना है, नीचे वन मीटर की जगह लिख देंगे हम hundred centimetre, centimetre centimetre cancel, क्योंकि रेशियो की कोई यूनिट नहीं होती है, यूनिटलेस होता है रेशियो। तो जीरो से जीरो गया, फिर टू से करेंगे टू टू जा फोर और टू फाइव जा, क्या आ जाएगा two upon five. It means ratio आ गया हमारा टू रेशियो फाइव। कहीं दिख रहा है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए। अब बच्चे इसकी जगह फाइव रेशियो टू कर देंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ एकदम उल्टी हो जाएगी। तो जो रेशियो आया है उसी को लेना है, यानी जो पहले ऊपर है उसी को ऊपर लेना है, ठीक है। देखो अब आ रहा है हमारा question number eleven. Question number eleven ध्यान से पढ़ना, इजी क्वेश्चन है लेकिन इजी क्वेश्चन में गलती हो जाती है। The smallest odd number formed by using the digit one zero three four and five is. बोला है हमें कि हमारे पास नंबर दे रखे हैं वन जीरो थ्री फोर फाइव, तो इससे हमें स्मॉलेस्ट क्या निकालना है, ऑड नंबर लेना है, ठीक हो गया। तो इतना पता है कि हमें स्मॉलेस्ट ऑड नंबर के लिए क्या करते हैं हम, हम जो है छोटी से छोटी, देखो अगर हमें लार्जेस्ट बोला होता है ना तो लार्जेस्ट बोलते तो हम बड़ा वाला पहले लिखते, ऐसे लिखते, फिर उसके बाद फोर लिखते, उसके बाद थ्री लिखते, उसके बाद वन जीरो, ये हमारा लार्जेस्ट हो जाता। क्या हो जाता, लार्जेस्ट। लेकिन हमें लार्जेस्ट नहीं बोला, हमें स्मॉलेस्ट। तो इसके हिसाब से तो हमें करना चाहिए जीरो, क्योंकि सबसे छोटा लेना है ना स्मॉलेस्ट, तो सबसे छोटा लेते जाओ। इसके हिसाब से करते हो zero one three four five, ये हो गया। लेकिन ये फाइव डिजिट बना ही नहीं, क्योंकि सारे डिजिट यूज ही नहीं हुए, क्योंकि पहला जीरो का मतलब क्या हुआ, कुछ नहीं। देखिए अगर मैं कहूँ आपको कि कौन सा मंथ चल रहा है, आप क्या बोलोगे, जीरो वन जनवरी, ठीक है, और वन वन मतलब नवंबर, यानी जीरो आगे है ना उसकी कोई वैल्यू नहीं है, यानी डिजिट वन डिजिट नंबर हुआ वो। अगर मैं टेन कर दूं यानी टू डिजिट नंबर हो गया, और जीरो वन मीन्स वन डिजिट, तो पहले जीरो नहीं आना है। ये थोड़ा इसमें ध्यान देना है, ठीक है। तो यानी नंबर क्या होगा, जीरो पहले नहीं आना है, यानी पहले क्या ले लेंगे हम, उसके बाद वाला जस्ट छोटा कौन है, वन, फिर क्या लेंगे, फिर जो उससे पहले जीरो था अब आ जाएगा जीरो, अब जीरो ले सकते हैं। उसके बाद सारे एज it is लिख सकते हैं आप, थ्री फोर फाइव, ये वाले नंबर आएंगे। और ये देखो कौन सा ऑप्शन है, ten three four five, ten three four five, यानी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान देना आप, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ईजी है लेकिन गलती होने के चांस ज़्यादा होते हैं इसमें। अब आ रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। बच्चे छोड़ के चले जाते हैं। देखिए अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं है आपकी ना, तो जितना आपको आता है उतना कीजिए, बाकी सब में आप तुक्का लगा सकते हैं, छोड़ के मत आइएगा, क्योंकि अगर आप छोड़ के आएंगे ना तब तो वो गया पेपर, और करके आएंगे हो सकता है टेन में से फाइव सही हो जाए, फोर सही हो जाए, टू सही हो जाए, लेकिन अगर छोड़ दिया तो समझो टेन के टेन गोल। तो जितना आपको आता है प्रॉपर उतना कीजिए, बाकी सब में जो है आप थोड़ा एज it is, थोड़ा तुक्का नज़दीक जैसा होता है ना कुछ एकदम इनिशियल नज़दीक में, या जो तुक्का मार के आइए, छोड़ के मत आइए, ठीक है। ये वहाँ ध्यान दिया जाता है जहाँ नेगेटिव मार्किंग हो रही होती है। अब देखिए the product question है, the product of two numbers, product मतलब मल्टीप्लाई, ध्यान देना, इज इतना, यानी दो नंबर का जो प्रोडक्ट, मान लीजिए अगर एक नंबर ये है इसका प्रोडक्ट और दूसरा नंबर भी ये है, इसका प्रोडक्ट दे रखा है एट वन नाइन टू, ठीक है, ये कुछ माना है हमने। If one number is double the other, बोला अगर एक नंबर एक्स है, ठीक है, one number is double the other, दूसरे का डबल है, यानी अगर एक को एक्स माना तो दूसरा क्या होगा, टू एक्स, मल्टीप्लाई कर दो, और कितना, उतना ही है एट वन नाइन टू। तो the small number is, तो स्मॉल नंबर कौन होगा, एक्स ही तो होगा, तो हमें एक्स फाइंड करना है। समझ में आया क्वेश्चन? क्वेश्चन बोल रहा है कि दो नंबर का प्रोडक्ट हमें दे रखा है इतना, ये है, उसमें से एक नंबर जो है वो दूसरे का डबल है, यानी एक नंबर अगर एक्स है तो दूसरा टू एक्स है, डबल हो गया। अब दोनों मल्टीप्लाई करना है, एक्स और एक्स मल्टीप्लाई होंगे क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, और सामने क्या है टू, यानी टू एक्स स्क्वायर हो गया, और बराबर में क्या है eight one nine two. Next में क्या करेंगे हम, एक्स स्क्वायर से लेंगे eight one nine two, two multiply में कहाँ जाएगा, अपॉन में, इसको मल्टीप्लाई कर लो, टू फोर जा एट, कट गया। अब अगर दो नंबर एक साथ लेते हैं तो हम पहले जीरो लगाते हैं, ये रूल है ना डिवाइड का, तो टू नाइन जा एटीन, नाइनटीन है तो वन बचा, वन और टू ट्वेल्व होता है, ठीक है, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, ये आ गया फोर जीरो नाइन सिक्स, तो ये आ गया एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई फोर जीरो नाइन सिक्स। अब ये देखो दोनों तरफ अगर हम रूट लगाते हैं तो इस रूट से स्क्वायर कट जाता है, तो खाली एक्स बचेगा, पावर आ जाएगी, उसकी वैल्यू आ जाएगी फोर जीरो नाइन सिक्स। तो अब इसका हमें रूट निकालना आपको आना चाहिए, अगर आता है तो आप बता दोगे फोर जीरो नाइन सिक्स किसका होता है।
ठीक है, अब देखो यहाँ से भी देख सकते हैं हम, फोर जीरो नाइन सिक्स इन चारों में से एक ऑप्शन होगा ना, इन चारों में से ही तो एक आंसर होगा। तो एट तो हो नहीं सकता क्योंकि एट एट सिक्सटी फोर होता है, यानी ये गलत। देखो सॉल्व नहीं कर रहे हम, हम ट्रिक से कर रहे हैं। अब अगर टू से करते हैं, टू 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 जो फोर, लास्ट में फोर आ रहा है ना, यहाँ सिक्स है तो ये भी नहीं होगा। फोर फोर से सिक्सटीन, फोर फोर से सिक्सटीन और सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, यानी इन दोनों के चांस हैं। यानी अब कुछ नहीं करना आपको, सिक्सटीन को मल्टीप्लाई कर लो सिक्सटीन से, आंसर आ गया, ठीक है ना, तो नहीं, ठीक है। तो इसको कर लेते हैं हम, आंसर का सिक्सटी फोर होगा तो हम रूट निकाल लेते हैं, लेकिन इतना टाइम होता नहीं रूट निकालने का, ठीक है, रूट निकालने का वहाँ टाइम होता नहीं है। तो अगर निकालते हैं रूट कैसे निकलता है, पहले पेयरिंग करते हैं दो दो की, फिर सेम नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, फोर फोर सिक्सटीन, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, सिक्स थर्टी सिक्स, सेवन सेवन फोर्टी नाइन, यानी सेवन सेवन फोर्टी नाइन ज़्यादा आ रहा है, तो हम क्या करेंगे सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, ये आ गया। अब माइनस कर लो उसको, फोर्टी में थर्टी सिक्स गए, फोर या नाइन सिक्स आया। अब इस दोनों को ऐड करते हैं तो सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व, तो यहाँ ट्वेल्व आएगा। अब यहाँ पे एक नंबर चाहिए मल्टीप्लाई करने के लिए, तो सेम नंबर यहाँ, एक नंबर यहाँ, सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है। तो फोर सिक्स है लास्ट में, तो फोर फोर सिक्स हो सकता है या सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, तो हम पहले फोर ले लेते हैं, फोर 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 सिक्सटीन का सिक्स कैरी वन, फोर टू जा एट नाइन, फोर वन जा फोर, तो आगे सेम, तो यहाँ लिखेंगे हम फोर, यहाँ लिखेंगे फोर, यहाँ देखो फोर नाइन सिक्स। तो हमने आपको ट्रिक से पहले बता दिया था कि आंसर होगा सिक्स सिक्सटी फोर, ठीक है। तो ये था हमारा आज के वीडियो में ट्वेल्व क्वेश्चन हमने किए, इनकी प्रैक्टिस कीजिए। नई वीडियो फिर मैं जल्दी लेके आऊँगा, तो आप जोर लगे कोई प्रॉब्लम है आप कमेंट कीजिए, तो उसका मैं सोल्यूशन निकालूंगा। और thank you, have a nice day.